माँ baglamukhi की जयंती पर कैसे करें maa baglamukhi की पूजा। maa baglamukhi की पूजा करने से हमारे जीवन में क्या लाभ होता है, क्या है पूजा का शुभ मुहूर्त, किन मंत्रों के द्वारा हम अपने जीवन से अपनी धन की कमी को दूर कर सकते हैं, आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकते हैं तथा किस विधि के द्वारा माँ का पूजन करने से maa baglamukhi प्रसन्न होती है, maa baglamukhi की पूजा करने से हमारे जीवन में क्या लाभ होता है, माँ की पूजा करने से क्या फ़ायदे हमारे जीवन में हो सकते हैं। भक्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे youtube चैनल maa baglamukhi Bhakt Kurukshetra को आप सब्सक्राइब अवश्य करें। मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज अपने youtube चैनल maa baglamukhi Bhakt Kurukshetra में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। माता baglamukhi की जयंती पर कैसे करें आप माँ की पूजा ताकि maa baglamukhi की कृपा, माँ का अनुग्रह आपको प्राप्त हो सके। क्या विधि है, क्या है पूजा का शुभ मुहूर्त और कब है maa baglamukhi की जयंती। इस वर्ष 28 अप्रैल 2023 यानी कि कल maa baglamukhi माता की जयंती है। maa baglamukhi माता की आराधना, यज्ञ, पूजन, अर्चन आदि किया जाएगा। कहते हैं कि इसी पावन दिन maa baglamukhi का प्रकाट्य हुआ था। हरिद्रा नामक समुद्र में भगवान विष्णु की तपस्या से प्रसन्न होकर maa baglamukhi प्रकट हुई थी हरिद्रा नामक समुद्र में तथा भक्तों का उद्धार माँ तभी से कर रही हैं। maa baglamukhi को पीले रंग की वस्तु और पीला रंग अत्यधिक प्रिय है, इसलिए माँ की पूजा में पीले द्रव्यों का और पीत वस्त्रों का विशेष महत्व बताया गया है। हर वर्ष वैशाख मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन maa baglamukhi की जयंती मनाई जाती है। maa baglamukhi के अनेक नाम हैं। माँ को शत्रुहंता, माँ पीतांबरा, baglamukhi, ब्रह्मास्त्र विद्या, अनेकानेक नामों से माँ को शोभित किया जाता है, परंतु इनके जो विशेष नाम है वह baglamukhi और पीतांबरा नाम से इन्हें ज़्यादा पुकारा जाता है और भक्त भी इन्हें इसी नाम से ज़्यादा जानते हैं। आज हम आपको माँ baglamukhi माता के पूजन से होने वाले चमत्कारी लाभ के विषय में आपको जानकारी देंगे। एपिसोड के माध्यम से मैं आज आपको maa baglamukhi jayanti के शुभ मुहूर्त और maa baglamukhi की पूजा की विधि तथा maa baglamukhi की पूजा से आपके जीवन में क्या लाभ हो सकता है, क्या फायदे आपको maa baglamukhi की पूजा करने से होते हैं, धन की कमी को दूर करने वाला मंत्र तथा शत्रु आदि पीड़ा से ग्रसित अगर आप हैं तो शत्रु पीड़ा से मुक्ति पाने के उपाय मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। maa baglamukhi jayanti पर क्या है शुभ मुहूर्त जिसमें आप maa baglamukhi की पूजा कर सकते हैं। इस दिन 28 अप्रैल 2023 यानी कि कल ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर बारह बजकर उनचास मिनट दोपहर तक का एक शुभ मुहूर्त है, जिसमें आप maa baglamukhi की पूजा का विधान कर सकते हैं, माँ को प्रसन्न कर सकते हैं, माँ की पूजा कर सकते हैं। यह एक अति उत्तम मुहूर्त है। दूसरा मुहूर्त प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में तीन बजकर सत्तावन मिनट से लेकर चार बजकर इकतालीस मिनट तक का समय अति उत्तम है। वैसे तो maa baglamukhi की जो पूजा होती है वह महानिशा के समय की जाती है। माँ का जो भजन, अर्चन, पूजन, वंदन और जप इत्यादि या यज्ञ इत्यादि किया जाता है वह रात्रिकालीन समय में महानिशा के समय किया जाता है। इसी समय की गई पूजा माँ तक सीधी पहुंचती है और ब्रह्म मुहूर्त में की गई पूजा भी माँ तक सीधी पहुंचती है। यह कनेक्टिविटी हमें तुरंत प्रभाव से लाभ दिलाती है। अगर आप अपनी पूजा को फलित करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि maa baglamukhi की कृपा, माँ का अनुग्रह, आपकी पुकार maa baglamukhi तक पहुंचे, तो आप ब्रह्म मुहूर्त में या रात्रि के समय माँ की पूजा करें। इससे आपकी पूजा अधिक फलित होती है। क्या है maa baglamukhi की पूजा की विधि और कैसे आप maa baglamukhi को प्रसन्न कर सकते हैं? अगर आप maa baglamukhi पीतांबरा की विशेष कृपा पाना चाहते हैं तो हम आपको बताएंगे कि maa baglamukhi की पूजा की विधि क्या है, माँ को आप कैसे प्रसन्न कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि maa baglamukhi को पीले रंग बहुत पसंद है, इसलिए माँ के पूजन द्रव्यों में पीत रंग का विशेष महत्व है। आप अपने घर में स्नान आदि करके पीत वस्त्र आप धारण करें। पीले आसन पर बैठकर उत्तर दिशा की ओर माँ baglamukhi के लिए एक चौकी लगाएं। काष्ठ की चौकी हो, उस पर पीला वस्त्र आप बिछा दें और पीला वस्त्र बिछाने के पश्चात उस पर माँ की मूर्ति या माँ की प्रतिमा, माँ की फोटो या maa baglamukhi का कोई यंत्र आप स्थापित करें। स्थापित करने के पश्चात आप विधिवत उसकी पूजा करें, धूप दीप दिखाएं, अक्षत पुष्पों से माँ का पूजन करें तथा पंचोपचार या षोडशोपचार जैसी भी विधि आपको पता है उसके अनुसार आप maa baglamukhi की पूजा करें। maa baglamukhi की पूजा में गाय के देसी ही, शुद्ध देसी घी का आप दीपक जलाएं या फिर आप पीले सरसों के तेल का भी दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। माँ को पीत वस्त्र आदि आप अर्पित करें, कुछ स्वर्ण के आभूषण आप माँ को अर्पित करें। maa baglamukhi की पूजा में पीले द्रव्यों का विशेष महत्व है। आप दोनों हाथों में पीले पुष्प लेकर सच्ची भावना से विधि विधान के साथ maa baglamukhi का पूजन करें तथा maa baglamukhi को कनेर के पुष्प अत्यधिक प्रिय हैं। साथ में आप बेसन के लड्डू का आप maa baglamukhi को भोग लगाएं। मान्यता है कि माता की साधना और उपासना करने से हमारे जीवन में कोई भी परेशानी हमेशा के लिए दूर हो जाती है। कोई भी कष्ट, कैसा भी आपके जीवन में कष्ट या परेशानी बनी हो, वह maa baglamukhi की पूजा करने से दूर हो जाती है तथा जीवन में सुखों की प्राप्ति होती है, सुख समृद्धि का वास होता है। maa baglamukhi की पूजा का विशेष महत्व शास्त्रों के अनुसार बताया गया है। maa baglamukhi की पूजा से हमारे जीवन में क्या लाभ होता है? maa baglamukhi की पूजा से आपको मनचाहा वरदान प्राप्त हो सकता है। maa baglamukhi की पूजा कलयुग में विशेष लाभकारी है और शीघ्र फलित होने वाली यह पूजा है, क्योंकि माँ अपने भक्तों की करुण पुकार अति शीघ्र सुन लेती है। maa baglamukhi की पूजा करने से शत्रुनाश, वाक सिद्धि, वाद विवाद और मुकदमा आदि में आपको सफलता मिलती है। इस पावन पर्व पर maa baglamukhi की जयंती पर आपके सारे अरमान पूरे हो जाएंगे अगर आप विधि विधान के साथ, सच्ची भावना से, सच्ची श्रद्धा से और अटूट विश्वास के साथ maa baglamukhi की पूजा करते हैं तो आपकी मनोकामना इससे जरूर पूरी होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। maa baglamukhi की पूजा करने से और आपके जीवन में क्या फायदे होते हैं, क्यों करें maa baglamukhi की पूजा, क्या लाभ इससे आपको मिल, मिल सकता है? तो maa baglamukhi की पूजा करने से हमारे जीवन में जो फायदे होते हैं उनके विषय में मैं आपको बताता हूं। इनके विशेष जो फायदे हैं, सर्वप्रथम तो आपको शत्रु पर विजय प्राप्त होती है। maa baglamukhi का एक नाम शत्रुहंता है। माँ प्रेत के आसन पर सवार होकर शत्रु की जिह्वा को पकड़ते हुए, प्रेत की जिह्वा को पकड़ते हुए मुदगर से माँ प्रेत को ताड़ती है।
तो माँ baglamukhi की पूजा, maa baglamukhi की पूजा जो भक्त करता है उसको अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है। दूसरा लाभ, maa baglamukhi की पूजा करने से हमारे जीवन में कष्टों से हमें छुटकारा मिलता है। अनेकानेक प्रकार का कष्ट, कितना भी बड़ा कष्ट, संकट, दुख आपके जीवन में बना हुआ हो, अगर आप maa baglamukhi की पूजा करते हैं तो इससे आपके जीवन के समस्त कष्टों से आपको छुटकारा मिलता है। तीसरा लाभ, maa baglamukhi पीतांबरा की पूजा करने से ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होती है। मूढ़ भी इससे विद्वान हो जाता है, मूर्धन्य विद्वान जिसको कहते हैं। ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति, आत्म तत्व की आपको प्राप्ति होती है। इसलिए maa baglamukhi की पूजा कलयुग में विशेष लाभकारी है। आपके जीवन में कैसी भी परेशानी क्यों नहीं हो, माँ पीताम्बरा की पूजा करने से आपके जीवन में आपको परेशानियों से राहत भी मिलती है। एक विशेष लाभ, अगर आपके घर में कोई निगेटिव एनर्जी, कोई नकारात्मक ऊर्जा, कोई अभिचार आदि क्रिया, कोई तंत्र आदि क्रिया, कोई टोना, कोई टोटका, कोई जादू आपके घर पर, आपके परिवार पर, आपके व्यापार पर, आपके बच्चों पर या आपके कुटुंब पर किसी व्यक्ति ने कर दिया है, तो maa baglamukhi की पूजा आपके लिए एक चमत्कारी उपाय साबित होगी। क्योंकि maa baglamukhi की पूजा करने से हमारे जीवन से, हमारे घर से, हमारे व्यापार से, समस्त जगह से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है या बुरी शक्तियों से भी मुक्ति दिलाती है। maa baglamukhi की पूजा करने से कोर्ट कचहरी वाद विवाद का निपटारा होता है तथा मुकदमा आदि में भी विजय प्राप्त होती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। सत्ता और असत्ता सब maa baglamukhi के अधीन है, क्योंकि maa baglamukhi को राजयोग की देवी कहा जाता है। अगर आपके जीवन में लक्ष्मी की कमी है तो आप baglamukhi jayanti पर maa baglamukhi की पूजा कैसे कर सकते हैं, कैसे अपनी धन की तंगी को दूर कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने पूर्व में आपको बताया कि काष्ठ की चौकी पर baglamukhi यंत्र या maa baglamukhi की फोटो या प्रतिमा आप स्थापित करें, धूप दीप जलाएं, माँ का विधिवत पुष्पों से पूजन करें, माँ को लड्डुओं का भोग लगाएं। उसके पश्चात एक विशेष प्रकार का मंत्र जो मैं आपको बता देता हूं। अगर आपके जीवन में धन का अभाव है, धन की कमी है, काम धंधा आपका ठीक से नहीं चल पा रहा, तो आप स्क्रीन पर दिखाया हुआ यह मंत्र ओम श्रीं ह्रीं ऐं भगवती बगले में श्रियम देहि देहि स्वाहा। पुनः मैं मंत्र बता देता हूं आपको, ओम श्रीं ह्रीं ऐं भगवती बगले में श्रियम देहि देहि स्वाहा। इस मंत्र का आप यथासंभव maa baglamukhi की जयंती पर जप करें। जप के पश्चात यथासंभव दशांश आप इसका होम करें। भले ही आप घी से आहुति दें, माँ baglamukhi की कृपा, माँ का अनुग्रह आपको अवश्य प्राप्त होगा। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं, आपके जीवन से धन की कमी पूर्णतः दूर हो जाएगी, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, सुदृढ़ होगी, आपके जीवन में कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होगी। इसके पश्चात आप इस मंत्र की 108 बार नित्य जप करते रहें। करोड़ों का कर्ज क्यों ना हो आपके ऊपर, 6 महीने नहीं लगेंगे, करोड़ों का कर्ज भी आपका उतर जाएगा। अगर आप शत्रु से मुक्ति पाना चाहते हैं, शत्रु पीड़ा आपके जीवन में बनी हुई है, आप शत्रु से ग्रसित हैं, तो माँ baglamukhi का यह मंत्र जो हमारी स्क्रीन पर इस समय आपको दिख रहा है, ओम baglamukhi दिव्यै ह्रीं ह्रीं क्लीं देवदत्त, देवदत्त के स्थान पर आपने अपने शत्रु का नाम लेना है, नासम कुरु कुरु स्वाहा। पुनः मैं मंत्र दोहरा देता हूं, ओम baglamukhi दिव्यै ह्रीं ह्रीं क्लीं देवदत्त, देवदत्त के स्थान पर पुनः शत्रु का नाम नासम कुरु कुरु स्वाहा। यथाशक्ति इसका जप करें। कल आप इसका यथाशक्ति जप करें और इसकी संख्या 11,000 की संख्या में आप इसका जप कर सकते हैं। जप करने के पश्चात दशांश होम आप पीली सरसों, नमक, ताड़पत्र तथा नीम के पत्ते और सरसों का तेल मिक्स करके माँ baglamukhi का होम यज्ञ करें। इससे आपके जीवन में आपको शत्रु पीड़ा से मुक्ति अवश्य मिलेगी। जप करने के पश्चात आप माँ baglamukhi से सच्ची भावना से अपनी परेशानी, अपनी समस्या माँ baglamukhi के समक्ष आप कहें। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि माँ baglamukhi की जयंती पर इन उपायों को अगर आप अपने जीवन में दोहरा लेते हैं, कैसा भी संकट, कैसा भी भय, कैसा भी कष्ट आपके जीवन में क्यों ना हो, कैसी भी परेशानी आपके जीवन में क्यों ना हो, समस्त परेशानी, समस्त संकट, समस्त भय और समस्त दुखों से आपको छुटकारा अवश्य मिलेगा। भक्तों, अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे youtube चैनल maa baglamukhi Bhakt Kurukshetra को आप सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन ऑन रखें ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। माँ baglamukhi परिवार से जुड़ें, माँ baglamukhi के श्री चरणों में आप अपनी हाजिरी अवश्य लगाएं। कमेंट में जय माँ baglamukhi लिखें। आपके जीवन के समस्त संकटों का माँ baglamukhi अवश्य नाश करेगी। जय माँ baglamukhi, श्री baglamukhi सर्वदा सहाय।